व्यूअर्स, तो इसी सीरीज़ के साथ आगे मज़ीद हम लोग और MCQs को सॉल्व करेंगे। तो आइए और MCQs को सॉल्व करते हैं। यहाँ पर ACADEMIC MCQs PMA के REPEATED Bukhari Speaks YouTube channel पर अवेलेबल हैं। उसके आगे भी हमें हम आपको डिटेल्स देंगे। चलिए आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला अभी हमारे पास MCQ, the Montagu Chelmsford reform were introduced in, ये वाला दिसंबर 1919, दिसंबर 1919, और Minto Morley reforms were introduced in 1909। ये दोनों सवाल तकरीबन एक साथ आते हैं, इन the sense कि अगर 50 MCQs है तो 21वां ये हो सकता है और तीस, 30वां ये हो सकता है या 12वां ये हो सकता है और 35 वाला ये वाला हो सकता है। तो इस हिसाब से आपके पास ये एक ACADEMIC की सीरीज़ में ज़रूर आते हैं। 90% ऑफ the times ये रिपीट होते हैं, स्पेशली पिछले कोर्स के अंदर ये दोनों बहुत मरतबा रिपीट हुए। तो हमें नज़र आता है कि इनके अंदर एक रेपिटेशन है। इन दोनों डेट्स को आप लोग बहुत आराम से।
और साथ ही साथ आप लोगों को ये भी बताते चलें कि हमारी इस वक्त एक डिस्काउंट ऑफर चल रही है 1500 के अंदर, 1500 के अंदर हम लोग आप लोगों को PMA long course 155 की पूरी तैयारी करवाएंगे, जहां पर हम आप, आप लोगों को verbal, non verbal, academic classes और नोट्स के थ्रू उनकी तैयारी कराएंगे और साथ ही साथ आपको इंटरव्यू की भी तैयारी करवाएंगे, जहाँ पे आपको इंग्लिश आपकी ठीक की जाएगी अगर उसके अंदर कोई इशू है, अदरवाइज़ आपको साथ सवाल शेयर किए जाएंगे, आपके साथ वो बायोडाटा फॉर्म शेयर किया जाएगा, आपके साथ ऐसे के टॉपिक्स शेयर किए जाएंगे, उनको चेक किया जाएगा रेगुलरली, आपके काम को चेक किया जाएगा, टेस्ट होंगे आपके। तो अगर आप अपनी इस ऑफ़र को अवेल करना चाहते हैं तो अभी 03107025857 पर हमें कांटेक्ट करें और 1500 के अंदर इस ऑफ़र को अवेल करें ताकि आप PMA long course 155 के इनिशियल की पूरी तैयारी हमारे साथ पूरे एतमाद के साथ और ईमान के साथ कर सकें।
से याद भी कर सकते हैं। 1909 मिंटो मोर्ले, 1919 मोंटेगो क्लेम्सफोर्ड। उसके बाद तीसरे नंबर पर हमारे पास आता है who became the first Pakistani man to summit K2। पहले पाकिस्तानी मर्द जिन्होंने के टू को सर किया वो थे अशरफ अमान, जिनका इंटरव्यू भी इस वक्त एक बहुत मशहूर इंटरव्यू मौजूद है यूट्यूब पर, आप वो ज़रूर देख सकते हैं, वहाँ से आपको एक इंसाइट मिल सकती है उनकी पूरी जर्नी की। उसके बाद who became the first Pakistani women to summit K2, Samina Baig. अ, ये वाला सवाल बहुत मरतबा हमें रिपीट होते हुए मिला है, 90% ऑफ the times ये वाला सवाल रिपीट होते हुए हमें मिला समीना बेग का। उसी के साथ साथ हमें दूसरा अशरफ अमान वाला भी सवाल बहुत मरतबा रिपीट होते हुए देखा, लेकिन पिछले कोर्स के अंदर ये वाला सवाल ज़्यादा मरतबा हमें देखने को मिला था। उसी के बाद इसी के सिलसिले के साथ आगे देखते हैं के टू वाला ये एक सवाल है, what is the second name of K two? Godwin Austen, ये के टू का दूसरा नाम है। के टू की फुल फॉर्म है कराकोरम टू। कराकोरम बेसिकली जो माउंटेन रेंज है उसके साथ एसोसिएट किया हुआ है, और गुडविन गॉडविन ऑस्टिन के टू का दूसरा नाम है। उसी के साथ साथ के टू की हाइट, ये एग्जैक्ट हाइट है 8611 मीटर, ये के टू की हाइट है। आगे इंशाल्लाह हम लोग माउंट एवरेस्ट की भी एग्जैक्ट हाइट और माउंट एवरेस्ट की डिटेल्स को भी डिस्कस करेंगे। तो ये हमारे पास दो सेक्शंस हो गए, एक के टू के रिलेटेड सेक्शन और एक आपके पास पाकिस्तान की हिस्ट्री के रिलेटेड सेक्शन। अब बुक्स की तरफ आते हैं। बुक्स फिर से वही बहुत इंपॉर्टेंट, अगर आप हमारी पिछली वीडियोस देखते रहें तो आपको इस चीज़ का एहसास होगा कि बुक्स कितनी इंपॉर्टेंट हैं हमारे पास अपने PMA लॉन्ग कोर्स के ACADEMIC के लिए। तो आइए अभी बुक्स के सेक्शन को देखते हैं। सबसे पहले सवाल पढ़ते हैं, the book the Pakistan a hard country is written by. तो आइए इसको देखते हैं कि किस शख्स ने ये किताब लिखी है। तो उनका नाम है एनातोल लिवान। ये सवाल बहुत मरतबा हमें रिपीट होते हुए मिला, बहुत मरतबा। इनफैक्ट बहुत सारे बच्चे तो ये बुक पढ़ के भी चले जाते हैं अपने इंटरव्यूज़ के लिए, क्योंकि ये बुक बहुत मशहूर है। ये बुक आपकी मदद करती है पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस के अंदर भर्तियों के लिए। तो एनातोल लिवान ने किताब लिखी पाकिस्तान अ हार्ड कंट्री। उसके बाद द आइडिया ऑफ पाकिस्तान एक फेमस बुक है जिसको लिखा है स्टीफन फिलिप कोहन या स्टीफन पी कोहन। इस तरह दो तरह दो तरह से आपको ये सवाल नाम आ सकता है द आइडिया ऑफ पाकिस्तान पर, स्टीफन पी कोहन, ठीक है। तो वही उसी तरह एनातोल लिवान, एनातोल लिवान का इसी तरह आपको नाम पेपर के अंदर आएगा। उसके बाद अगले सवाल पे हम चलते हैं। हमारे पास बुक वाले दो सवाल फिर से रिपीट हो गए। बुक्स वाले सवाल बहुत मरतबा रिपीट होते हैं, बुक्स के सवाल यहाँ पर भी आते हैं और आपके पास आगे इंटरव्यू में भी रिपीट होते हैं। उसके बाद अगले सवाल पर आते हैं जी, नवा सवाल, व्हाट व्हेन वाज जंग उहद फॉट? सात शवाल तीन हिजरी को। आपने इस डेट को याद, हमें तीन हिजरी तो याद हो जाता है बहुत आराम से, अगर हम सारी जंगों का एक मैप अपने सामने खींचते हैं तो हमें हिजरी के साथ याद हो जाती हैं जंगें, लेकिन हमें साथ डेट और मंथ भी याद करना पड़ता है, वो उसको फिर स्टैंड आउट कर देता है। तो सात शवाल तीन हिजरी को जंग उहद फॉट हुई थी। जंग उहद, उहद को कुरैश वाली साइड से कौन लीड कर रहा था? In Uhud Quraish were led by Abu Sufyan. Abu Sufyan lead कर रहा था कुरैश को उस तरफ से। और उसके बाद उहद में नंबर्स मुस्लिम का हज़ार था, हज़ार मुसलमान थे इस जंग के अंदर जिन्होंने पार्टिसिपेट किया था। और ये मुसलमानों की दूसरी सबसे बड़ी जंग, और इनफैक्ट हमारे इस्लाम के आगाज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद से जब इस्लाम को पूरी एक पिक्चर दे दी गई, तो उस सिलसिले के अंदर दूसरी बहुत इंपॉर्टेंट जंग, जिसके बाद बहुत सारे इवेंट्स हुए, बहुत से चेंजेस हुई, और जहाँ पे मुसलमानों को अपने साथ एक रियलिटी चेक हुआ कि अल्लाह ताला चाहे तो वही हमें फ़तेह देने वाला है, हमें विक्ट्री देने वाला है, और अल्लाह ताला चाहे और अल्लाह ताला अगर हमारी, अगर हम लोग अपनी हरकतों की हरकतें ठीक ना करें तो अल्लाह ताला हमसे वो विक्ट्री खींच भी सकता है, ले भी सकता है। तो इसी सिलसिले के अंदर ये हम मुसलमानों के लिए भी है। तो उहद एक सब के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट है, चाहे जो सा मर्जी टाइम किसी किसी भी मुसलमान पे या मुसलमान के ग्रोह पे गुजर रहा हो। उसके बाद चलिए आइए अगले सवाल पे। First foreign minister of Pakistan, first foreign minister of Pakistan sir Chaudhry Mohammad Zafarullah Khan.
ये हमारे पास सर है, इनको सर का लक़ब मिला हुआ है और ये बहुत मशहूर है ज़फ़रुल्लाह ख़ान साहब, बहुत देर हमारे रहे फॉरेन मिनिस्टर, बहुत वेल इक्विप्ड आदमी, डिप्लोमेटिक आदमी, जिस वजह से इनको पाकिस्तान का सबसे पहला फॉरेन मिनिस्टर मुंतखब किया गया था, क्योंकि इनकी डिप्लोमेसी ही इनकी सबसे बड़ी, बेसिकली एक डिप्लोमा, एक आप फॉरेन मिनिस्टर में क्या देखते हो, उसकी डिप्लोमेसी देखते हो। तो सर चौधरी मोहम्मद ज़फ़रुल्लाह ख़ान साहब की डिप्लोमेसी बहुत एक्सेप्शनल थी। उसी के साथ साथ आगे हम देखें तो हमारे इस वक्त करंट फॉरेन मिनिस्टर हमारे बिलावल भुट्टो साहब हैं। उसके बाद तेरहवां सवाल, first prime minister of Pakistan, the first prime minister of Pakistan was Liaquat Ali Khan. Liaquat Ali Khan unfortunately assassinate हुए थे, अदरवाइज लियाकत अली ख़ान हमारे पहले प्राइम मिनिस्टर होते जो अपने पाँच साल का टेन्योर भी पूरा और करते, लेकिन उससे पहले ही वो असैसिनेट हो गए। तो इसी के साथ current PM of Pakistan is Shehbaz Sharif. चलिए आइए अगले सवाल पे चलते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल अगला पाकिस्तान की हॉकी के ऊपर। अब पाकि-, अब जैसे हमें रिसेंटली पता है कि 2024 के ओलंपिक्स स्टार्ट हो चुके हैं। ओलंपिक्स के अंदर एक गेम्स होती है फील्ड हॉकी की। फील्ड हॉकी के अंदर पाकिस्तान ने बहुत अरसा डोमिनेट किया ओलंपिक्स के अंदर। इनफैक्ट आइए आपके साथ डिटेल्स शेयर करते हैं। पाकिस्तान हॉकी की टीम ने ओलंपिक्स के अंदर तीन गोल्ड जीते, उसके अलावा और भी बहुत सारे मेडल देखे जीते, लेकिन हम यहाँ पर अभी कवर करेंगे गोल्ड को। 1960 रोम के अंदर गोल्ड जीता, 1968 मेक्सिको सिटी में जीता, उसके बाद 1984 लॉस एंजलिस के अंदर गोल्ड जीता। ये वाला जो गोल्ड है लॉस एंजलिस वाला ओलंपिक्स एक बहुत मशहूर ओलंपिक्स, अगर आप इसकी डिटेल्स पढ़ें तो बहुत इंटरेस्टिंग ओलंपिक्स है। कैसे इसके अंदर आपके पास जैसे हर अगर किसी शहर के अंदर ओलंपिक्स होता है तो ये हम सबको पता है कि वो शहर अपने स्टेडियम्स बनाता है, अपने होटल्स बनाता है, ये सारे काम करता है, लेकिन एलए ने ऐसा कुछ नहीं किया। लॉस एंजलिस ने कहा फेडरेशन को ओलंपिक्स की, हम यहाँ पर कोई स्टेडियम नहीं बनाएंगे, कुछ नहीं करेंगे, हम बने बनाए इंफ्रास्ट्रक्चर को यूटिलाइज करेंगे। तो बेसिकली होता है कि शहरों को बड़ा अपना पैसा खर्च करना पड़ता है ओलंपिक्स को होल्ड करने के लिए, लेकिन एलए ने ये ट्रेंड सेट किया कि आपको कोई पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने इंफ्रास्ट्रक्चर जो ऑलरेडी मौजूद है उसको ही अप टू स्टैंडर्ड ले आएँ और उसी के अंदर अपना होल्ड कर लें। तो उन्होंने इस तरह करके एक बहुत मशहूर और एक बहुत सक्सेसफुल ओलंपिक्स कंडक्ट किया। उसके बाद चलिए अगला सवाल, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल, ये वाला सवाल तो तकरीबन हर ACADEMIC में आता रहता है। आपका अगला सवाल है कैपिटल ऑफ सोमालिया। सोमालिया का कैपिटल है मोगादिशु। उसी के साथ साथ बाकी ये सारे कैपिटल्स बहुत इंपॉर्टेंट कैपिटल्स, इनफैक्ट ये सारे के सारे कैपिटल्स ही आपके पास 90 टू 80% चांस रखते हैं। अभी जैसे रिसेंटली ये फिनलैंड का बहुत मरतबा आया। तो आइए इसी चीज़ को डिटेल के साथ पढ़ते हैं। तो capital of Venezuela is Caracas. आजकल वेनेजुएला भी न्यूज़ में बड़ा मशहूर है, वहाँ पे रिसेंटली इलेक्शंस हुए। फिर बहरीन का Manama. Capital of Finland is Helsinki. Finland भी आजकल न्यूज़ में बहुत मशहूर। फिनलैंड ने नेटो ज्वाइन कर ली तो वो उसकी वजह से न्यूज़ में काफ़ी देर आता रहा। Capital of Argentina is Buenos Aires.
Capital of Algeria is Algiers. Bhutan का थिम्फू, कजाकिस्तान का आस्ताना, नेपाल का काठमांडू। अगर आप नेपाल की न्यूज़ को फॉलो कर रहे हैं तो काठमांडू के अंदर रिसेंटली एक बहुत ट्रेजिक प्लेन क्रैश भी हुआ। उसके बाद मलेशिया का कुआलालंपुर, कुआलालंपुर जहाँ पे आपके पास ट्विन टावर्स हैं। तो ये आपके पास चंद ऐसे कैपिटल्स हैं जो बहुत मरतबा हमें रिपीट होते हुए नज़र आते हैं हर पाकिस्तान PMA लॉन्ग कोर्स के ACADEMIC के अंदर तकरीबन तकरीबन। तो आइए अगले सवाल पे भी हम मूव करते हैं। अगला सवाल है हमारा, General Pervez Musharraf met with which Indian prime minister? तो वो है अटल बिहारी वाजपेयी। अटल बिहारी वाजपेयी का ताल्लुक था बीजेपी पार्टी के साथ, भारतीय जनता पार्टी, और अटल बिहारी वाजपेयी की प्राइम मिनिस्टरशिप को इंडिया की रीसेंट हिस्ट्री के अंदर सबसे सक्सेसफुल प्राइम मिनिस्टरशिप भी समझा जाता है। अटल बिहारी वाजपेयी साहब की पाकिस्तान में भी हम उनको बहुत ज़्यादा इनका नाम रिनाउंड समझते हैं, क्योंकि इन्होंने पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान पीस टॉक्स भी बहुत अच्छे से निगोशिएट और इनिशिएट की। तो उसी तरह हमारे पास अटल बिहारी वाजपेयी वो प्राइम मिनिस्टर हैं जो हमारे जनरल परवेज़ मुशर्रफ के साथ मिले थे। उसके आइए अगले सवाल पे अब चलते हैं। तो आइए अगला सवाल कवर करते हैं, current president of India. India की करंट प्रेसिडेंट हैं द्रौपदी मुन्नू मुर्मू। द्रौपदी मुर्मू जो हैं वो आपके पास प्रेसिडेंट है, प्राइम मिनिस्टर इस वक्त नरेंद्र मोदी हैं, लेकिन प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू हैं। उसी तरह आपके पास current president of USA इस वक्त जो बाइडन है, लेकिन हमारा PMA लॉन्ग कोर्स 155 तक हो सकता है प्रेसिडेंट बदल जाए, तो वो डिटेल्स आपके साथ शेयर करते रहेंगे। उसी के साथ current president of Bangladesh Mohammad Shahabuddin. आपके पास प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना है, लेकिन प्रेसिडेंट मोहम्मद शहाबुद्दीन। उसी तरह current president of France Macron, Macron इस वक्त प्रेसिडेंट है फ्रांस के। फ्रांस पे आजकल रिसेंटली बड़ा न्यूज़ में मशहूर होता है, फ्रांस के अंदर रिसेंटली इलेक्शंस हुए जहाँ पे मैक्रॉन की पार्टी जीत गई, लेकिन वो भी एक जीत बहुत इंटरेस्टिंग जीत थी। अगर आपने वो स्टोरी देखनी है तो उसको ज़रूर फॉलो करें। Current PM of UK recently elections हुए जहाँ पे लेबर पार्टी 400 से ज़्यादा सीटें जीत गई। इनफैक्ट एक इतनी बड़ी लैंडस्लाइड कि आपके पास अब, अब, अब अगले 4 से 5 साल के लिए पूरा यूके का जो पार्लियामेंट है वो लेबर पार्टी चला लिया, और उनका इस वक्त प्राइम मिनिस्टर हैं सर कीयर स्टारमर। तो उसके अगले आखिरी सवाल पे चलते हैं, structure of parliament of Pakistan. Pakistan के पार्लियामेंट का स्ट्रक्चर क्या है? तो पाकिस्तान के अंदर एक लोअर हाउस है और एक अपर हाउस है। लोअर हाउस के अंदर टोटल सीट्स 342, 342 हैं, उसी के अंदर इंक्लूडेड है 272 जनरल सीट्स जहाँ पे इलेक्शंस होते हैं जिन सीटों के ऊपर, तो वो 272 कॉन्स्टिट्यूंसीज हैं जहाँ पे इस तरह के इलेक्शन होते हैं। उसी के साथ साथ आपके पास सिक्सटी सीट्स रिजर्व्ड है औरतों के लिए और दस सीट्स रिजर्व्ड है नॉन मुस्लिम्स के लिए। ये रिजर्वेशन बनाई जाती हैं ताकि इक्विटी क्रिएट हो सके और इक्वालिटी क्रिएट हो सके आपके हाउसेस के अंदर। उसके बाद अपर हाउस के अंदर 96 सीट्स हैं और इन टोटल दोनों हाउसेस को मिला के आपके पास 438 सीट्स हैं। बहुत शुक्रिया आपका यहाँ तक वीडियो देखने का देखने के लिए। हमारी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कोई सवाल हो हमारे साथ कमेंट सेक्शन में शेयर करें। हमने अपने व्हाट्सएप का लिंक कमेंट सेक्शन में और डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप उस लिंक को फॉलो करके हमारे से नोट्स पीडीएफ फॉर्म के अंदर हमारी क्लासेस और हमारे इंटरव्यू के सारे इंटरव्यू क्रैक करने की डिटेल्स हमसे सारी आप हासिल कर सकते हैं। 1500 के अंदर अभी एक ऑफ़र चल रही है, आप उस ऑफर को ऑफर को अवेल कर सकते हैं। इसी के साथ बहुत शुक्रिया आपका वीडियो देखने का, अपना ख्याल रखिए बहुत ज़्यादा और पाकिस्तान जिंदाबाद।